नमस्कार दोस्तों, मैं Nandu jaat और आप देख रहे हैं Nandu Jaat ck चैनल। दोस्तों, मैं आज आपको पांच नोटों के बारे में बताने वाला हूं और ये पांचों नोट आप किसी एग्जीबिशन में भी सेल कर सकते हैं और आप डायरेक्ट मेरे को भी सेल कर सकते हैं। इन नोटों की कीमत जाने वाली है पाँच लाख के आसपास। तो अगर आपके पास में ये पांच नोट होते हैं तो आप पाँच से छः लाख रुपए आसानी से कमा सकते हैं। तो दोस्तों, ये डायरेक्ट भी ये नोट मेरे को भी सेल कर सकते हैं और मैं आपको एग्जीबिशन का एड्रेस भी देने वाला हूँ, तो ये नोट आप वहाँ पे भी डायरेक्ट सेल कर सकते हैं। इनकी आपको एक अच्छी कीमत मिलने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिए क्योंकि मैं हर एक चीज़ डिटेल से समझाने वाला हूँ।
दोस्तों, मैं फैंसी डिजिट की बात की थी आपको। फैंसी डिजिट से आप समझ सकते हैं कि इसमें कुछ सीरियल फैंसी होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये सौ रुपये का नोट जो आप देख रहे हैं ये विमल जालान का जारी किया गया नोट है। इसका गवर्नर विमल जालान है। अब इसके अंदर देखने वाली बात यह है कि इसकी जो सीरियल है वो आपको कुछ अलग नज़र आएगी, और वो नज़र अलग वो आएगी कि इस नोट की जो सीरियल है वो सात अंकों में है। जैसे कि आप कोई भी नोट में देखोगे तो उसकी serial number छः ही अंकों की होती है, लेकिन इस नोट की आप serial number की देखोगे तो आपको सात नंबर की मिलेगी। इसका serial number सात होता है, जो कि आपको कौन से वाले नोट के अंदर मिलेगी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे नाइन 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 ये एक सीरियल हो गई। अब इस सीरियल का लास्ट नोट होगा जो दस हज़ार पे एक नोट प्रिंट होता है। दस हज़ार नोट के बाद में एक नोट ऐसा प्रिंट होता है जिसमें दस की सीरियल मतलब सात अंकों की सीरियल आ जाती है। तो ऐसे नोट फैंसी नोटों में से जो मोस्ट पॉपुलर नोटों में जिसको बोल सकते हैं या फिर रेयर नोटों में से बोल सकते हैं, वो एक रेयर नोट है। तो दोस्तों, इस नोट की कीमत बहुत ज़्यादा होने वाली है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ऐसे नोट अगर आप लोगों ने रखे हैं तो आप उसको थोड़ा मुझे सेल करें या फिर शेयर करें। आप अगर डायरेक्ट एग्जीबिशन में भी बेचना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन आप मेरे को शेयर ज़रूर करें। तो नेक्स्ट दस रुपये का नोट अपने पास में है, ये नंबर दो का नोट है। तो दोस्तों, ये भी वैसी ही सीरियल है इसकी भी, जिसमें सात सीरियल डिजिट हैं, जो कि आम नोट में आपको छः देखने को मिलते हैं। ये नोट भी दस हज़ार नोट के पीछे एक ही नोट प्रिंट होता है। और इसके गवर्नर की अगर मैं बात करूं तो इसका गवर्नर है वाई वेणुगोपाल रेड्डी, जो चेन्नई से बिलोंग करते थे। तो गाइस, ये दस रुपये का नोट भी अगर आपके पास में होते हैं और ऐसे दस रुपये की या जो भी आपके पास इस सीरियल का कोई नंबर नोट होता है, जैसे ये वाली फैंसी डिजिट का कोई नोट होता है आपके पास में, तो आप ये नोट भी मेरे को डायरेक्ट सेल कर सकते हैं, या फिर मैं आपको एक्सीवेशन का एड्रेस दूँगा, वहाँ पे भी आप ये नोट अपना डायरेक्ट सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि जितने भी ऐसे फैंसी डिजिट के आपके पास में नोट हैं वो मैं बताने वाला हूँ, वो सब तो देखना ही देखना, उसके अलावा भी होते तो मैं और भी आपको आगे बताने वाला हूँ। तो अब नंबर तीन पे है अपने पास पाँच रुपये का नोट। तो दोस्तों इस नोट की सीरियल देख के ही आपको पता चल गया होगा कि ये कितना रेयर नोट है। जहाँ तक मैं मानता हूँ ये पूरी सीरियल में ये भी काफ़ी रेयर नोट रहने वाला है और इस एक्सीवेशन में स्पेशली इस नोट की डिमांड बहुत ज़्यादा रहेगी। तो इसकी सीरियल तो आपको समझ में आ ही गई होगी, सेम सीरियल है पूरी सिक्स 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 सिक्स। और दोस्तों मैं आपको एक बता देता हूँ, ये भी विमल जालान, मतलब इसका भी गवर्नर विमल जालान ही है और ये वाटर मार्क में इसकी जो एज है वो है। तो दोस्तों अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, ये वीडियो जो मैं अभी बना के आपको जानकारी दे रहा हूँ, इससे रिलेटेड वीडियो मैंने पहले जारी करके रखी है। अगर आपको इसमें से कुछ ऐसा लगे तो वो वीडियो आप जाके भी देख सकते हैं, अगर जो जानकारी मैं इसमें नहीं दे पाता हूँ आपको, क्योंकि मुझे इसमें आपको शॉर्ट शॉर्ट चीज़ें ही बतानी है जो मुझे ज़रूरत, आपको ज़रूरत है स्पेशली कि आपको कौन सा नोट ढूंढना है, कौन सा नोट आपका सबसे ज़्यादा सेल होगा, वही सारी चीज़ें मैं इसमें बताने वाला हूँ। नोट से ज़्यादा रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा नहीं बताने वाला हूँ, लेकिन वो चीज़ें ज़्यादा बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आपका नोट सेल होगा। तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा और ध्यान से देखिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो है, क्योंकि एक एक्सीवेशन में जाओगे तो आपको हर एक चीज़ बतानी पड़ेगी वहाँ पे, तभी आप दावा कर पाओगे।
तो दोस्तों अब नंबर तीन पे जिस नोट की हम बात कर रहे हैं, ये नोट भी काफ़ी रेयर होने वाला है इस एग्जीबिशन के अंदर। तो इस नोट की भी अगर मैं बात करूँ गवर्नर की, तो इसका भी सेम विमल जालान ही गवर्नर रहने वाला है, मतलब इसका गवर्नर भी सेम है, विमल जालान का ही नोट है ये भी। और इसकी चीज़ आपने जो देखी, इसका डिजिट पूरा जीरो जीरो में है, फर्स्ट में नाइन है। तो ये नाइन जहाँ पे है, यहाँ पे आपके कोई और भी डिजिट होते हैं तो भी चलेगा। जैसे मान लो यहाँ एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, आठ हो गया, तो ये कोई भी डिजिट यहाँ पे होगा तो भी ये नोट सेम प्राइस में ही जाने वाला है। ऐसे नोट भी काफ़ी रेयर होने वाले हैं इस एग्जीबिशन में, स्पेशली फैंसी डिजिट के ही नोट सेल होंगे। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, अब भी बता रहा हूँ, सबसे ज़्यादा फैंसी डिजिट के नोट ही सेल होंगे। अब नंबर चार का नोट अपने पास में जो है वो है सौ रुपये का
विमल जालान का ही जारी किया गया नोट, मतलब इसका गवर्नर भी विमल जालान ही है। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ इसके अंदर बता देता हूँ कि इस नोट के अंदर जो आपको सीरियल दिख रहे हैं वो तो सेम रहेगी रहेगी, मतलब ये सौ के नोट में जो मैंने सीरियल बताई है दोनों नोट में, ये दोनों सीरियल वाले ही नोट लिए जाएंगे, नहीं कि आप सिक्स सिक्स सीरियल का सौ का नोट ले आए तो नहीं लेंगे। और अगर आपके पास में नया वाला नोट होता है सिक्स सिक्स वाला या फिर सेवन सेवन जो भी सीरियल रहे नया नोट का या फिर ज़्यादा पुराना नोट का, तो भी आपका सेल नहीं किया जाएगा। ये ही नोट चाहिए, ये चीज़ इस नोट के अंदर देखने वाली है, ये सौ के नोट के अंदर। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, मतलब ये आपका, आपके पास में यही वाला नोट ही होना चाहिए। तो दोस्तों ये भी नोट आपको अच्छी प्राइस देने वाला है अगर आपके पास में ये सीरियल का नोट है तो भी। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको हर एक चीज़ बताने वाला हूँ, लेकिन थोड़ा ध्यान लगा के देखना है वीडियो को। आगे नोट है अपने पास पाँच रुपये का, जिसकी डिजिट है nine zero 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 zero. तो दोस्तों ये नोट में आपको एक चीज़ देखने वाली है कि ये जो नाइन ज़ीरो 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 वाला नोट है ये आपके पास ओल्ड नोट होना चाहिए, मतलब ये नया नोट अगर आपके पास में है तो नहीं चलेगा। पहले ही बता देता हूँ मैं, कोई अगर नया नोट ला के दावा करता है तो ये नोट नहीं चलेगा, ये पुराना वाला ही नोट चलेगा। और आपको इस नोट के अंदर एक चीज़ और बता देता हूँ, वो ये रहेगी कि इसके अंदर आपके पास में अगर सात सौ छियासी, सात सौ छियासी, डबल सात सौ छियासी वाली अगर डिजिट का नोट होता है तो उसकी भी कीमत इसके बरोबर ही रखी जाएगी। अगर वो नोट भी आपके पास में होता है तो आप मेरे को एक वीडियो या फिर उसकी फ़ोटो शेयर ज़रूर करना, अन्यथा आप नज़दीकी एक्सीबिशन में भी जाके सेल कर सकते हैं, या फिर मैं जिस एक्सीबिशन का आपको एड्रेस देने वाला हूँ उसमें भी आप जाके सेल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट नोट है मेरे पास दस रुपये का। अब मैं आपको इसमें कुछ और बताने वाला हूँ।
तो दोस्तों इसकी सीरियल ही कुछ अलग तरीके से आपको नज़र आएगी, जैसे zero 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 one, मतलब ये एक नंबर का नोट है, जिसको एक नंबर बोलते हैं वो वाला नोट ये है। तो ये भी काफ़ी रेयर नोटों में से एक है। तो दोस्तों अगर ये नोट आपके पास होता है तो ये एक्सीबिशन में सेल होगा या नहीं होगा मैं नहीं बोल सकता आपको, लेकिन ये नोट डायरेक्ट आप मेरे को ज़रूर सेल कर सकते हैं। तो इसके लिए आप Nandu Jaat आर जे तेईस इंस्टाग्राम में इसकी फ़ोटो या वीडियो मेरे को शेयर कर सकते हैं और अपनी नोट की कीमत जान सकते हैं कितनी होगी, और उसके बाद मेरे को सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ स्पेशली बता देता हूँ कि ये जितने नोटों की मैं बात कर रहा हूँ ये नोटों की कीमत मैं खुद तय करूँगा अगर आप लोगों से ख़रीदूँगा तो। इसमें मैं पहले आपको इसकी नोट की कीमत फिक्स नहीं बताने वाला हूँ। तो चलो नेक्स्ट नोट की बात करते हैं। तो वो ये नोट है जिसके
पाँच डिजिट सेम होते हैं लेकिन लास्ट में ज़ीरो होता है, या फिर मान लो लास्ट में एक होता है। ऐसे नोट अगर आप लोगों के पास में होते हैं, जैसे triple eight double eight zero, ऐसे नोट अगर आपके पास में होते हैं तो इस नोट की कीमत मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि इसकी कीमत आपको 800 से लेके 700 रुपये मिलने वाली है। तो ये इसकी नोट की कंडीशन पे डिपेंड करेगा, लेकिन इससे ज़्यादा इस नोट की कीमत आपको नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों मैंने वीडियो में लमसम जानकारियाँ आपके साथ शेयर कर दी है इस एक्सहिबिशन की। अब नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगी या फिर एक्सहिबिशन की डेट फिक्स होगी उस टाइम मैं आपको उस एक्सहिबिशन का एड्रेस, टाइम टेबल सब कुछ आपको शेयर करूँगा। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।